नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है oppo f11 pro और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में screen recording कैसे कर सकते हैं, वो भी वॉइस के साथ। तो आप जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको screen recording का ऑप्शन देखने को मिल जाता है कंट्रोल सेंटर में। अगर यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो यहाँ जो पेन का निशान है आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे जब ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो screen recording देखने को मिल जाती है। ऐसे दबा के इसको ऐसे मूव कर लेंगे यहाँ पे और छोड़ देंगे तो यहाँ पे screen recording आपकी आ जाएगी। तो अब screen recording यहाँ पे आ गई है, तो इसकी सेटिंग करने के लिए आपको ऐसे दबा के रखना है इसको, और यहाँ पे मैंने ऑलरेडी इसे ऑन कर रखा है। तो यहाँ पे screen recording करने के लिए आपको जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका रिकॉर्ड सिस्टम sound का ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी कि जब आप गेम वगैरह रिकॉर्ड कर रहे हैं, प्ले कर रहे हैं तो वो sound रिकॉर्ड होगा। और यहाँ पे माइक्रोफोन का sound का ऑप्शन आता है, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं और ओके कर देते हैं तो जो आप बोलेंगे वो sound रिकॉर्ड होगा। और इसके बाद वीडियो resolution यहाँ से आप सेट कर सकते हैं, जैसे हाई क्वालिटी चाहिए, मीडियम चाहिए, लो चाहिए या फिर कस्टम, ये आप देख लेंगे। और इसके बाद अगर आप front camera भी ऑन करना चाहते हैं, अपना फेस दिखाना चाहते हैं रिकॉर्डिंग में, तो इसे आप ऑन कर देंगे। और यहाँ पे अगर आप touch show करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसे ऑन कर देंगे और इसके बाद आप बैक कर देंगे। और यहाँ पे आपको screen recording करने के लिए एक बार इसको टच करके छोड़ देना है, तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन आ जाएगा। तो ये जो रेड डॉट है, रेड कलर का, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे screen recording आपकी ऑन हो गई है और ये कैमरा आपका ऊपर आ गया है और आपका जो फेस है ये रहा कैमरा, तो इसे आप सेट कर सकते हैं जहाँ आपको सेट करना है। और इसके बाद यहाँ पे आप रिकॉर्डिंग बंद कर देंगे। जो डॉट है, टाइमर आ रहा है, इस पर क्लिक करके इसको बंद कर देंगे। तो आपका यहाँ पे screen recording सेव हो चुका है। अब ये आपको आपकी गैलरी में देखने को मिल जाता है, तो आपकी गैलरी आप यहाँ से ओपन कर लेंगे और ये रही screen recording और आप इसको प्ले कर लेंगे यहाँ से ऐसे।
और ये कैमरा आपका ऊपर आ गया है और आपका जो फेस है ये रहा कैमरा। तो इसे आप सेट कर सकते हैं जहाँ आपको सेट करना है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं sound के साथ मैंने आपको screen recording करके दिखा दी है। तो I hope का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।